डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का success World MCQ चैनल पर। तो चलिए आज आप लोगों के लिए सौरमंडल solar system जो कि टॉपिक नंबर सात चलेगा। इससे पहले आपका टोटल छः टॉपिक कवर हो चुका है। अगर आपने उन सभी वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या प्लेलिस्ट भी बना दिया गया है, जाकर आप देख सकते हैं। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हो तो आपको हर एक एग्जाम में इस टॉपिक से एक से दो प्रश्न देखने को मिलते हैं। तो चलिए आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं और पूरे सौरमंडल के बारे में पूरा विस्तार से पढ़ते हैं। और बता दें इस सेशन का आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड किया जाएगा जिसमें प्रत्येक क्वेश्चंस के आंसर भी रहेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सूर्य के चमकीले भाग को क्या कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने चार दिए गए हैं और आपको प्रत्येक क्वेश्चंस के लिए मैक्सिमम सोचने के लिए फाइव सेकंड का टाइम भी दिया जाएगा। चलिए फटाफट से आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करते जाएंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है। तो एक का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन सी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सूर्य के चमकीले भाग को प्रकाश मंडल के नाम से भी जाना जाता है और फोटोस्फीयर, याद रखिएगा, इसलिए ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, उपयुक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, पृथ्वी अपने धुरी के चारों ओर किस दिशा में घूमती है? चलिए फटाफट से आंसर करते जाएंगे। ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये प्रश्न कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है। तो चलिए दूसरे का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन नंबर ए को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। याद रखिएगा, पृथ्वी अपने धुरी के चारों ओर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। जैसे ये पृथ्वी है, ये आपका इधर आप गया पश्चिम हो गया, इधर आपका और इधर आपका पूरब हो गया, तो पृथ्वी ऐसे रोटेट करती है। और याद रखिएगा हमारे सौरमंडल के दो ग्रह ऐसे हैं जो पूर्व से पश्चिम की ओर घूमते हैं, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो कौन कौन सा ग्रह है? शुक्र और अरुण। याद रखिएगा, नोट करना चाहते हैं नोट कर सकते हैं। शुक्र और अरुण दो ऐसे ग्रह है हमारे सौरमंडल में जो कि पूर्व से पश्चिम की ओर घूमती है, याद रखिएगा। और पृथ्वी जो है कैसे घूमती है? तो पश्चिम से पूर्व, ध्यान में रखना है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? चलिए आंसर करेंगे तीसरे के लिए। अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो तीसरे का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन बी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो शुक्र है। और जब देखिएगा हमारा पृथ्वी जो है, आपसे एग्जाम में यह भी पूछता है कि पृथ्वी किस किस ग्रह के बीच में स्थित है, तो याद रखिएगा हमारा पृथ्वी शुक्र और शुक्र ग्रह और मंगल ग्रह के बीच में स्थित है, याद रखना है। जैसे ये पृथ्वी हो गया तो ये किसके किसके बीच में है? शुक्र और मंगल ग्रह के बीच में हमारा पृथ्वी स्थित है, याद रखिएगा। और पृथ्वी का सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो शुक्र सबसे निकट ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कौन सा ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने में अठासी दिन का समय लेता है? चलिए आंसर करेंगे चार के लिए। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे। तो चौथे का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल बी के साथ चला जाएगा, बुध। याद रखिएगा सूर्य ग्रह की परिक्रमा करने में कौन सा ग्रह अठासी दिनों का समय लेता है? तो बुध ग्रह अठासी दिनों का समय लेता है। और बुध ग्रह जो है ये सूर्य से सबसे नजदीक ग्रह भी है, ध्यान में रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और बुध सबसे छोटा ग्रह भी है हमारे सौरमंडल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुक्र ग्रह के वातावरण में किस गैस के कारण वो सबसे गर्म ग्रह है? चलिए आंसर करेंगे फटाफट से।
चलिए तो पांच का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन चला देगा सी के साथ CO2 के कारण। याद रखिएगा शुक्र ग्रह के वातावरण में CO2 के कारण शुक्र ग्रह सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह कहलाता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा सूर्य से सबसे नजदीक ग्रह आपका कौन सा है? बुध। लेकिन यहाँ पर सबसे गर्म ग्रह पूछेगा तो शुक्र हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा कंफ्यूज नहीं होना है। भले ही बुध आप बुध आपका सूर्य से सबसे नजदीक है, लेकिन शुक्र सबसे ज्यादा गर्म है। किस लिए? क्योंकि CO2 उसके वातावरण में अधिक है। नेक्स्ट है, सौरमंडल की किस ग्रह के पास कोई उपग्रह नहीं है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आंसर करेंगे छह के लिए। चलिए तो इसका राइट आंसर छह का ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, उपयुक्त दोनों। सौरमंडल के किस ग्रह के पास कोई भी उपग्रह नहीं है? तो बुध और शुक्र दो ऐसे ग्रह हैं जिनके पास एक भी उपग्रह नहीं है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, सौरमंडल के किस ग्रह का घनत्व सबसे ज्यादा है? आंसर करेंगे सात के लिए। तो ध्यान दीजिएगा सौरमंडल के पृथ्वी ग्रह का घनत्व सबसे ज्यादा है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और कितना घनत्व है चलिए बता देते हैं, एग्जाम में पूछा था और पूछा भी गया है। याद रखिएगा 5.52 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। याद रखिएगा two five point five two gram पर सेंटीमीटर क्यूब याद रखना है। और आपको ऐसे भी ऑप्शन में मिल सकता है, यहाँ पे लिख रहे हैं देखिए पचपन बीस केजी पर मीटर क्यूब, दोनों ही आंसर सही है। अगर ग्राम में पूछे तो 5.52 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, अगर केजी में पूछे तो 55 20 केजी पर मीटर क्यूब। दोनों प्रश्नों को ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है, सूर्य में मुख्यतः कौन सी गैस पाई जाती है? चलिए आठ के लिए आंसर करेंगे। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, उपयुक्त दोनों, हाइड्रोजन और हीलियम दोनों ही गैस सूर्य में मुख्य रूप से पाई जाती है। याद रखिएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और ध्यान दीजिएगा हमारा सूर्य जो है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो याद रखिएगा ये नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर कार्य करता है, पूछा गया था इसलिए बता दिए। नेक्स्ट है, तारों का रंग किस पर निर्भर करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आंसर करेंगे नौ के लिए। और सेशन में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि सभी के सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट और आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग कराए जा रहे हैं। तो नौ का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। तापमान पर तारों का रंग किस पर निर्भर करता है? तो तापमान पर निर्भर करता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, जब पृथ्वी एवं सूर्य के बीच चंद्रमा आ जाता है तो इस स्थिति को क्या कहा जाता है? ध्यान से समझिएगा प्रश्न को, पृथ्वी और सूर्य के बीच जब चंद्रमा आ जाता है तो क्या होता है? तो इसका जो राइट आंसर है क्या आ जाएगा? याद रखिएगा सूर्य ग्रहण होता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा पृथ्वी और सूर्य के बीच जब चंद्रमा आता है तो क्या होता है? सूर्य ग्रहण होता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। लेकिन अगर आपसे पूछे, देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाता है तो इस स्थिति को क्या कहा जाता है? सोच समझकर आंसर कीजिएगा। दोनों प्रश्नों को फिर से देख लीजिएगा।
तो इसका जो राइट आंसर है क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन चला जाएगा किसके साथ? ए के साथ चला जाएगा, चंद्र ग्रहण होता है। याद रखिएगा जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आएगा तो चंद्र ग्रहण हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जब क्या बोला जा रहा है प्रश्न में, पृथ्वी और सूर्य के बीच चंद्रमा जाएगा तो सूर्य ग्रहण होगा। दोनों प्रश्नों को ध्यान में रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, ब्रह्मांड के अध्ययन को क्या कहा जाता है? चलिए आंसर करेंगे और फिर से बोल देते हैं, इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड किया जाएगा, पीडीएफ में सभी प्रश्न के आंसर भी रहने वाले हैं। तो बारह का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, कॉस्मोलॉजी। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और याद रखिएगा ये जो एस्ट्रोनॉमी है इसमें खगोलीय पिंड का अध्ययन क्या आता है, और ये जो सेलेनोलॉजी है इसमें चंद्रमा का अध्ययन क्या आता है, और सिस्मोलॉजी में भूकंप का अध्ययन क्या आता है। सभी प्रश्नों को ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत ओलंपस मोस या निक्स ओलंपिया किस ग्रह पर स्थित है? चलिए आंसर करेंगे तेरह के लिए। और फिर से बोल देते हैं, इससे पहले आपका टोटल सात टॉपिक कवर हो चुका है। अगर आपने सभी वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या तो हमारे चैनल पे जाइए, वहाँ प्लेलिस्ट बना दिया गया है। तो तेरह का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, मंगल। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। मंगल को लाल ग्रह भी कहा जाता है, इसका लाल होना आयरन ऑक्साइड के कारण होता है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और याद रखिएगा मंगल के दो उपग्रह भी है, कौन कौन से है? फोबोस और डीमोस। ध्यान में रखना है, मंगल के दो उपग्रह कौन कौन है? फोबोस और डीमोस मंगल के उपग्रह है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरमंडल के किस ग्रह के पास अब सबसे ज्यादा उपग्रह हो गए हैं? चलिए चौदह के लिए आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट है। तो चौदह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए के साथ चला जाएगा शनि ग्रह। याद रखिएगा ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और अगर आपसे पूछे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो याद रखिएगा सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है और दूसरा सबसे बड़ा ग्रह शनि है, ध्यान में रखना है। चलिए एक प्रश्न यहाँ से बता देते हैं, ग्रह और उपग्रह में क्या अंतर है। देखिए ये आपका सूर्य है और जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं उसको ग्रह कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, सूर्य के जो चारों ओर चक्कर लगाते हैं उसको ग्रह कहते हैं, लेकिन ग्रह के जो चारों ओर चक्कर लगाते हैं उसको उपग्रह कहते हैं। ध्यान में रखना है, दोनों प्रश्नों को इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों के बीच पाए जाते हैं? चलिए आंसर करेंगे पंद्रह के लिए फटाफट से। सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों के बीच पाए जाते हैं? तो पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन चला जाएगा ए के साथ, मंगल और बृहस्पति के बीच पाए जाते हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर प्रणाली की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? चलिए सोलह के लिए आंसर करेंगे। अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया तो सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक कर देंगे और जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि इस तरह से इंपॉर्टेंट क्लास आपसे मिस ना हो। तो 16 का राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा कोपरनिकस। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड को क्या कहा जाता है? चलिए आंसर करेंगे। देखिए अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड को क्या कहते हैं, आंसर करेंगे।
जी बिल्कुल इसका बी के साथ चला जाएगा ग्रह। याद रखिएगा सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड को ग्रह कहते हैं, लेकिन ग्रह के चारों ओर घूमने वाले को उपग्रह कहते हैं। नेक्स्ट है, ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादन किया था? चलिए आंसर करेंगे। और सभी स्टूडेंट सेशन के लास्ट में अपना अपना स्कोर जरूर देंगे और स्कोर के साथ अपना शहर का नाम अवश्य लिखेंगे। तो अठारह का राइट आंसर ऑप्शन चला देगा ए के साथ केपलर, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम ब्लैक होल के बारे में बताया था? चलिए उन्नीस के लिए आंसर करेंगे। और अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो उन्नीस का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा एस चंद्रशेखर, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सौर ऊर्जा किस प्रक्रिया द्वारा पैदा होती है? चलिए बीस के लिए आंसर करेंगे। चलिए तो याद रखिएगा हमारा जो सूर्य है वो नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर कार्य करता है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, पृथ्वी की परिधि कितना है? चलिए आंसर करेंगे किसके लिए? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा उपयुक्त दोनों। क्यों हमने उपयुक्त दोनों दिया? क्योंकि एग्जाम में कभी-कभी ऑप्शन में आपको ये भी मिल सकता है और ये भी मिल सकता है, इसलिए दोनों को याद रखना है। ऑप्शन सी हो जाएगा उपयुक्त दोनों। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक ग्रह नहीं है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे बाईस के लिए। चलिए तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा बाईस का? जी बिल्कुल ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा। क्या जाएगा? शनि। निम्न में से कौन सा आंतरिक ग्रह नहीं है? तो आंतरिक ग्रह शनि नहीं है, बाकी बुध, शुक्र, पृथ्वी ये सभी आंतरिक ग्रह है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, किस ग्रह के वायुमंडल में मीथेन और अमोनिया पाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आंसर करते जाएंगे। और आप लोग सभी लोग इस सेशन को अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक ग्रुप में भी शेयर कर देंगे अपने सभी दोस्तों के साथ। तो तेईस का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल डी के साथ चला जाएगा शनि, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी पर खाली स्थान स्थित है। चलिए तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन चला देगा ए के साथ एच टू ओ, जल उपस्थित के कारण पृथ्वी को नीला ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। चौबीस का ए बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? ध्यान दीजिएगा यहाँ पे तारा पूछा जा रहा है ना कि ग्रह। तो इसका जो राइट आंसर है क्या जाएगा? जी बिल्कुल पच्चीस का ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा प्रोक्सिमा सेंचुरी, ये सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, दिन और रात होने का मुख्य कारण क्या है? चलिए छब्बीस के लिए आंसर करेंगे। तो इसका जो राइट आंसर छब्बीस का ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना। याद रखिएगा दिन और रात होने का कारण क्या है? पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना। और पृथ्वी अपने अक्ष पर कैसे घूमती है? तो ध्यान दीजिएगा पश्चिम से पूर्व, पहले ही बता दिया है, पश्चिम से पूर्व पृथ्वी अपने अक्ष पर रोटेट करती है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, किसी ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से अधिकतम दूरी को क्या कहा जाता है? चलिए आंसर करेंगे। देखिए यहाँ से दो प्रश्न बनते हैं, एक अधिकतम और एक न्यूनतम का। तो ये अधिकतम को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा अधिकतम को अपसौर के नाम से जाना जाता है, अपसौर पद्धति। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर आपसे न्यूनतम पूछे तो उपसौर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी ग्रह के अपने अक्ष कक्ष से सूर्य से न्यूनतम दूरी को क्या कहा जाता है? अभी यहाँ न्यूनतम दिया गया है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन चला जाएगा बी के साथ, उपसौर पद्धति के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। थोड़ा सा आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि अपसौर की स्थिति और उपसौर की स्थिति किस किस तारीख को बनता है। देखते हैं कितने बच्चे सही सही आंसर कर पाते हैं। यानी कि किसी ग्रह के अपने अक्ष से सूर्य से न्यूनतम दूरी को उपसौर कहते हैं, लेकिन ये उपसौर की स्थिति कब होता है और अपसौर की स्थिति किस तारीख को होता है, इसका आंसर करना है। नेक्स्ट है, किसी ग्रह की अपनी कक्ष से सूर्य से न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं? यह प्रश्न रिपीट हो चुका है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है क्योंकि इसकी सतह पर खाली स्थान पाया जाता है। चलिए आंसर करेंगे। तो राइट आंसर इसका क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल सी के साथ चला जाएगा, उपयुक्त दोनों यानी कि आयरन ऑक्साइड जिसको फेरिक ऑक्साइड भी कहते हैं, इसलिए ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? चलिए आंसर करेंगे फटाफट से इकतीस के लिए। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा आठ मिनट सोलह सेकंड। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आपका एग्जैक्ट आठ मिनट रहेगा, लेकिन सोलह सेकंड कभी इससे कम भी हो सकता है, चौदह सेकंड भी ऑप्शन में रहता है, बारह भी रहता है, लेकिन कंफ्यूज नहीं रहना है, आपको आठ हमेशा मिलेगा, आठ मिनट, बाकी सोलह सेकंड को लगा सकते हैं। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष यात्रा में जाने वाला पहला इंसान कौन था? बत्तीस के लिए आंसर करेंगे। अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक कर देंगे। तो बत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, यूरी ग, या यूरी गागरिन। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम यह कहा था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है? चलिए तैंतीस के लिए आंसर करेंगे और सेशन के लास्ट में अपना अपना स्कोर जरूर देंगे। तो तैंतीस का राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा, कॉपरनिकस। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस वैज्ञानिक ने सबसे पहले यह कहा था कि पृथ्वी गोल है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे और चलिए बता देते हैं इसका पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री में कहां से डाउनलोड करना है। तो देखिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, तो जाइए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो चौंतीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए के साथ चला जाएगा एरिस्टोटल। याद रखिएगा ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर से बोल रहे हैं, टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जाइए ज्वाइन कर लीजिए, पीडीएफ आपको वहीं पर प्रोवाइड किया जाएगा, प्रत्येक प्रश्न के आंसर भी रहेंगे पीडीएफ में। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, किस वैज्ञानिक ने यह सिद्ध किया था कि सूर्य के चारों ओर प्रत्येक ग्रह का मार्ग दीर्घवृत्ताकार है? चलिए आंसर करेंगे पैंतीस के लिए। ये सभी के सभी चालीस इंपॉर्टेंट प्रश्न आज के सेशन में लिया गया है, जो कि पिछले एग्जामों में कई बार पूछे भी जा चुके हैं। तो पैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, केपलर ने कहा था, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, सूर्य के चमकीले भाग को क्या कहा जाता है? आंसर करेंगे।
तो याद रखिएगा सूर्य के चमकीले भाग को क्या कहते हैं? उपयुक्त दोनों यानी कि प्रकाश मंडल और फोटोस्फीयर दोनों के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, पृथ्वी अपने धुरी के चारों ओर किस दिशा में घूमती है? चलिए आंसर करेंगे सैंतीस के लिए। तो इसका जो राइट आंसर है क्या जाएगा? जी बिल्कुल ए के साथ चला जाएगा, पश्चिम से पूर्व। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। लेकिन दो ग्रह ऐसे हैं जो पूर्व से पश्चिम की ओर घूमती है, कौन कौन से हमने बता चुका है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? चलिए आंसर करेंगे फटाफट से 38 के लिए आंसर करते जाएंगे। जी बिल्कुल आपका टाइम खत्म होता है तो 38 का राइट आंसर ऑप्शन चला जाएगा बी के साथ। किसके साथ? जी बिल्कुल ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। क्या आ जाएगा? शुक्र। पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो याद रखिएगा शुक्र है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। शुक्र को सुबह या भोर का तारा भी कहा जाता है। याद रखिएगा ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस ग्रह को भोर का तारा और शाम का तारा भी कहा जाता है? चलिए तो इसका राइट आंसर बहुत ईजी है, ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा शुक्र। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और ये सबसे गर्म ग्रह भी है, ध्यान में रखना है। और सूर्य के सबसे नजदीक कौन सा ग्रह है? बुध है। और बुध सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है और बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। नेक्स्ट है, सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह और सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? देखिए यहाँ प्रश्न आ चुका है, फटाफट से आंसर करेंगे। और दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? याद रखिएगा शनि है। तो 40 का राइट आंसर ऑप्शन चला जाएगा ए के साथ चला जाएगा बुध और बृहस्पति। सबसे छोटा बुध और सबसे बड़ा बृहस्पति। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो आज के सेशन में टोटल 40 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को रखा गया था। उम्मीद करेंगे आज का ये सेशन अच्छा लगा होगा। तो चलिए कल फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।